हेलो, इस वीडियो में हम सीखेंगे excel के कुछ मज़ेदार tips and tricks के बारे में, जो कि हमारे excel को काम को बहुत ही जल्दी कर देंगे। तो सबसे पहले tips and tricks number one यहाँ पे हम करेंगे। अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे जो भी हम लिखें वो यहाँ पे दिखाई ना दे, तो इसको करने के लिए सबसे पहले हम शीट को सेलेक्ट करेंगे। ये सारी शीट यहाँ पे सेलेक्ट की, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो सारी शीट यहाँ पे सेलेक्ट हो गई। होने के बाद यहाँ पे किसी भी सेल के ऊपर राइट क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे फॉर्मेट सेल यहाँ पे क्लिक करेंगे। फॉर्मेट सेल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फॉर्मेट सेल डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। यहाँ पे हम कस्टम इसके ऊपर क्लिक करेंगे। ये कस्टम पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिए गए जर्नल, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको मिटाएंगे। ये मिटाया। मिटाने के बाद यहाँ पे हम तीन सेमीकोलन लगाएंगे। ये देखो वन टू थ्री, ये तीन सेमीकोलन लगाए। इसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे अब जो भी हम लिखेंगे वो हमें यहाँ पे दिखाई नहीं देगा। ये देखो सपोज करो हमने यहाँ पे लिखा सेवेंटी एट, फोर्टी एट, इसके बाद सेवेंटी एट, इसके बाद फोर्टी फाइव, इसके बाद फोर्टी सिक्स, इसके बाद फोर्टी एट, इसके बाद ट्वेंटी फाइव, इसके बाद फिफ्टी सिक्स, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे हम कुछ भी। यहाँ पे लिखा जैसे एटी एट, इसके बाद एटी फाइव, इसके बाद एटी टू, इसके बाद फोर्टी फाइव। यहाँ पे फिर हम लिखेंगे नाइन एट, नाइन्टी नाइन, सिक्सटी फाइव, इसके बाद सिक्सटी सिक्स, इसके बाद सिक्सटी सेवन। ये हमने यहाँ पे लिखा। तो लिखने के बाद ये देखो यहाँ पे ये हमें दिखाई नहीं दे रहा है। अगर हम इसको देखना चाहते हैं कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है तो किसी भी सेल के ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे राइट क्लिक किया। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे फॉर्मेट सेल यहाँ पे क्लिक करेंगे। फॉर्मेट सेल के ऊपर क्लिक करने के बाद ये फॉर्मेट सेल डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे ये देखो कस्टम और यहाँ पे तीन सेमीकोलन हमने लगाए हुए हैं, इनको हम यहाँ पे डिलीट करेंगे। तो डिलीट करने के लिए ये यहाँ पे दिया गया है। ये देखो इसके ऊपर डिलीट के ऊपर क्लिक करेंगे। ये डिलीट के ऊपर क्लिक किया, इसके बाद ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे जो भी हमने लिखा था वो यहाँ पे हमें दिखाई दे रहा है। इसके बाद फिर हम यहाँ पे tips and tricks number two करेंगे। तो, तो ये देखो यहाँ पे डेटा दिया गया है। अगर हम ये चाहते हैं कि इस डेटा के अंदर ही स्क्रॉलिंग हो, इसके बाद स्क्रॉलिंग ना हो, जैसे ये यहाँ पे हो रहा है, ये देखो नीचे हम कर रहे हैं, ये नीचे जा रहा है, ये देखो नीचे जा रहा है, ये साइड में आ रहा है, ये देखो साइड में आ रहा है।
अगर हम ये चाहते हैं कि जितने यहाँ पे एरिया पे ये डेटा लिखा हुआ है इसी के अंदर स्क्रॉलिंग हो, तो ये काम करने के लिए हमें यहाँ पे रेंज को याद रखना पड़ेगा। तो रेंज क्या है, यहाँ पे ये देखो ए कॉलम है, तो ए वन यहाँ पे ये देखो वन रो है, ए वन से लेके और ये सी कॉलम है, और यहाँ पे लास्ट जो डेटा लिखा हुआ है ये इलेवन रो के ऊपर है, ये देखो फोर हंड्रेड इलेवन रो के ऊपर है और यहाँ पे सी कॉलम है। तो ये बना ए वन से लेके सी इलेवन, ये हमें याद रखना पड़ेगा। तो इसके बाद यहाँ पे हम शीट नंबर वन इसके ऊपर राइट क्लिक किया। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे दिया गया है व्यू कोड, यहाँ पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे विजुअल बेसिक की विंडो यहाँ पे दिखाई देगी। इसके बाद यहाँ पे दिया गया है नेम, तो नेम पे यहाँ पे क्लिक किया। इसके बाद एफ फोर प्रेस किया तो इसके बाद यहाँ पे दिया गया है स्क्रॉल एरिया, यहाँ पे हम रेंज लिखेंगे। तो रेंज यहाँ पे थी ए वन, ये देखो ए वन लिखा। इसके बाद कॉलन, ये कॉलन लगाया, कॉलन लगाने के बाद सी इलेवन, ये सी इलेवन, ये हमने रेंज यहाँ पे सेलेक्ट कर ली। रेंज सेलेक्ट करने के बाद हम यहाँ पे इसको बंद करेंगे, ये देखो बंद किया। बंद करने के बाद अब हम यहाँ पे स्क्रॉलिंग करेंगे। तो ये देखो यहाँ पे जितना एरिया हमने सेलेक्ट किया था उसी के अंदर स्क्रॉलिंग होगी, ना ये नीचे जाएगी नाइन के नीचे, ना ये फोर हंड्रेड के आगे जाएगी। ये देखो करके देखते हैं, ये देखो नीचे कर रहे हैं, ये नीचे नहीं जा रहा है, ये देखो आगे नहीं जा रहा है, तो इसी के अंदर ये, ये देखो स्क्रॉलिंग हो रही है ये। तो इस तरह से हम किसी भी रेंज को सेलेक्ट करके उसके अंदर स्क्रॉलिंग कर सकते हैं। इसके बाद ये स्क्रॉलिंग का एरिया जो हमने सेलेक्ट किया हुआ है इसको यहाँ पे हटाना है, तो हम फिर यहाँ पे शीट नंबर वन यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, व्यू कोड पे क्लिक करेंगे। व्यू कोड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये विजुअल बेसिक की विंडो आ जाएगी। इसके बाद ये स्क्रॉल एरिया यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम इसको डिलीट कर देंगे। ये देखो डिलीट किया। डिलीट करने के बाद यहाँ पे इसको बंद करेंगे, फिर इसको बंद करेंगे। अब ये देखो हम ये स्क्रॉल कर रहे हैं इसको, ये देखो ये नीचे जा रहा है, इसके बाद ये साइड में भी आ रहा है, ये देखो। तो हम इस तरह से स्क्रॉलिंग एरिया यहाँ पे सेट कर सकते हैं और उसको हटा भी सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम tips and tricks number three को करेंगे। इसके बाद ये हमारे पास डेटा है। अगर हम चाहते हैं कि यहाँ से जल्दी से इसका चार्ट यहाँ पे बना के ले आए, तो इसको करने के लिए हम कीबोर्ड से Alt plus F one function key press करेंगे। तो ये देखो Alt plus F one function key press की, तो ये देखो इसका चार्ट यहाँ पे बन के आ गया। तो इसको यहाँ पे थोड़ा कम करते हैं, ये देखो कम किया, तो ये देखो ये चार्ट यहाँ पे बन के आ गया। अगर हम इसको चेंज करना चाहते हैं तो ये देखो चेंज कर सकते हैं। ये यहाँ पे सभी चार्ट हैं, जो भी चार्ट चाहिए उसके ऊपर क्लिक करेंगे, ये यहाँ पे चेंज हो जाएगा।
इसके बाद अगर हम यहाँ पे चेंज कलर करना चाहते हैं तो ये देखो ये कलर है, इस कलर में आएगा, इसमें आएगा। तो जो भी कलर चाहिए यहाँ से कलर हम चेंज कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये चार्ट टाइप चेंज करना चाहते हैं तो हम यहाँ से इसको चेंज भी कर सकते हैं। ये देखो चेंज चार्ट टाइप यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे। अगर लाइन चार्ट चाहिए तो हम यहाँ पे लाइन पे क्लिक करेंगे, ऐसा चाहिए तो इसके ऊपर क्लिक करेंगे। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये लाइन चार्ट बन के आ जाएगा। इसके बाद ये चेंज करना है चार्ट स्टाइल, तो ये देखो इस स्टाइल में आ जाएगा, या इस स्टाइल में चाहिए तो इसमें आ जाएगा। तो जो भी हमें यहाँ पे चार्ट चाहिए वो यहाँ पे बन के आ जाएगा। इसके बाद इसको अंडू करते हैं। ये अंडू किया, ये देखो सारा ये अंडू किया। अंडू करने के बाद आगे tips and tricks number four को करेंगे। अगर हम ये चाहते हैं, जैसे यहाँ पे ये अमाउंट दिया गया है 900, यहाँ पे 900 है, यहाँ पे 900 है, तो हम इसको कॉपी करना चाहते हैं। सपोज करो इसको कॉपी करना चाहते हैं, तो कॉपी करने के लिए हमें यहाँ पे सेलेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद कॉपी करना पड़ेगा, उसके बाद कहाँ पे इसको पेस्ट करना है, इसके बाद पेस्ट करेंगे। तो इससे हमारा बहुत सारा टाइम लगता है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये काम जल्दी से हो जाए तो इसको क्या करेंगे, ये देखो सेलेक्ट किया हुआ है, इसके बाद कंट्रोल की प्रेस करके रखेंगे और प्रेस करने के बाद इसको यहाँ पे ये देखो आगे ले जाएंगे, ये छोड़ा। इसके बाद इसके बाद अगर और चाहिए तो फिर हम इसको आगे ले जाएंगे। ये देखो और चाहिए आगे तो हम इसको फिर आगे ले जाएंगे, ये देखो आगे ले गए। और चाहिए नीचे चाहिए तो हम इसको ले आएंगे नीचे, ये देखो नीचे ले आए। तो इस तरह से कंट्रोल की को प्रेस करके रखने पर हम किसी भी डेटा को जल्दी से कॉपी कर सकते हैं। तो अंडू किया, ये सारा अंडू किया। अंडू करने के बाद आगे अगले tips and tricks number five को करेंगे। तो ये हमारे पास ऊपर टैब दिए गए हैं, जैसे ये देखो फाइल टैब है, होम टैब है, इंसर्ट टैब है, पेज लेआउट है, फार्मूला डेटा है, रिव्यू है, व्यू है, हेल्प है, ये टैब है। और ये जैसे ये देखो होम पे क्लिक किया हुआ है तो ये होम की ये नीचे रिबन है। ये देखो रिबन क्या होती है, ये देखो जो ग्रुप है, जैसे क्लिपबोर्ड ग्रुप है, इसकी अंदर कमांडे हैं, फॉन्ट ग्रुप है, इसके अंदर कमांडे हैं, अलाइनमेंट है, इसके बाद नंबर है, इसके बाद स्टाइल है, सेल है, एडिटिंग है। तो ग्रुप से ये रिबन बनती है। तो ये रिबन अगर हम ये हाइड करना चाहते हैं तो कीबोर्ड से हम इसको हाइड कर सकते हैं। तो इसके लिए हम कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस फंक्शन की F1 press करेंगे तो ये यहाँ से हाइड हो जाएगी। ये देखो ये रिबन यहाँ से हाइड हो गई। अगर ये हाइड हो गई है, वापस हम इसको लाना चाहते हैं तो फिर हम यहाँ पे control plus F1 function key press करेंगे तो ये देखो ये वापस यहाँ पे आ जाएगी।
तो इस तरह से अगर हम इसको हाइड और अनहाइड करना चाहते हैं रिबन को, तो इस तरह से हम इसको कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे हम tips and tricks number six को करेंगे। सपोज करो excel की कंप्यूटर में बहुत सी फाइलें पड़ी हुई हैं और उन सभी फाइलों का हम प्रिंट लेना चाहते हैं, तो हमें ये पता नहीं है कि ये फ़ाइल कहाँ पे रखी हुई है। तो हम प्रिंट के साथ ये भी जानना चाहते हैं कि ये फ़ाइल कहाँ पे रखी हुई है, उसका यहाँ पे पाथ बताए। तो हम क्या करेंगे, सेल कमांड का यूज़ करेंगे। ये देखो हमें यहाँ पे चाहिए, ये देखो सपोज करो हमें यहाँ पे चाहिए कि ये फ़ाइल कहाँ पे रखी हुई है, तो यहाँ पे हम फार्मूला लगाएंगे। तो यहाँ पे इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद यहाँ पे लिखेंगे सेल। सेल लिखने के बाद यहाँ पे सेल पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद नीचे यहाँ पे दिया गया फाइल नेम, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे डबल क्लिक करने के बाद ये देखो फाइल नेम यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये हमें बता रहा है कि ये फाइल डॉक्यूमेंट में है और इसका नेम जो है सब टोटल ये है और ये शीट नंबर वन यहाँ पे ओपन है। तो ये हमें यहाँ पे पाथ बता रहा है कि ये फाइल यहाँ पे पड़ी हुई है। इसके बाद अगर हम ये प्रिंट लेना चाहते हैं, सपोज करो यहाँ पे हम फाइल टैब पे जाते हैं और इसके बाद यहाँ पे प्रिंट प्रीव्यू इसका ये चेक करते हैं, तो ये देखो ये पाथ हमें यहाँ पे बता रहा है कि ये डॉक्यूमेंट में है, सब टोटल फाइल का नेम है और ये शीट नंबर वन है। ये देखो ये शीट नंबर वन है। तो इस तरह से हम ये प्रिंट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे इसको बैक करते हैं। बैक करने के बाद इसको भी अंडू किया। अंडू करने के बाद आगे हम tips and tricks number seven को करेंगे। तो सपोज करो ये हमें फर्स्ट रो जो है ये excel tips and tricks इसको हमने फ्रीज करना है। तो फ्रीज करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद व्यू टैब पे जाएंगे। व्यू टैब पे जाने के बाद यहाँ पे फ्रीज पैन यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे करेंगे सेकंड वाला ऑप्शन फ्रीज टॉप रो, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये ऊपर वाली रो ये फ्रीज हो चुकी है। जब हम इसको स्क्रॉल करेंगे डेटा को तो ये ये डेटा नहीं जाएगा। ये देखो ऊपर फर्स्ट रो ये नहीं जाएगी। ये देखो स्क्रॉल करके देखते हैं, ये देखो हम स्क्रॉल कर रहे हैं लेकिन ये फर्स्ट रो यहाँ पे फ्रीज है। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये अनफ्रीज हो जाए, ऊपर वाली अनफ्रीज हो जाए, तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे नीचे, इसके बाद फ्रीज पैन यहाँ पे क्लिक करेंगे, अनफ्रीज पैन यहाँ पे क्लिक करेंगे, तो ये देखो यहाँ पे अनफ्रीज हो चुकी है। ये देखो अनफ्रीज हो चुकी है। अगर हम ये चाहते हैं कि ये first row Excel tips and tricks और इसके बाद ये serial number, device name, amount, ये दो रो यहाँ पे फ्रीज हो जाएं, तो ये फ्रीज करने के लिए हम यहाँ पे ये सीरियल नंबर वन यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे फ्रीज पैन यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद फ्रीज पैन फर्स्ट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये ऊपर वाली दो रो यहाँ पे फ्रीज हो चुकी है। ये देखो डेटा को स्क्रॉल करते हैं, ये देखो स्क्रॉल किया तो ये दो रो ऊपर वाली फ्रीज हो चुकी हैं। अगर अनफ्रीज करना है तो फिर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये फर्स्ट पे क्लिक किया, इसके बाद फ्रीज पैन पे गए, इसके बाद अनफ्रीज पैन, तो ये देखो यहाँ पे दो रो यहाँ पे अनफ्रीज हो चुकी हैं। ये देखो अनफ्रीज है। अगर कॉलम को यहाँ पे फ्रीज करना है तो ये भी सिंपल है, यहाँ पे क्लिक करेंगे किसी भी सेल के ऊपर, ये देखो ए कॉलम ये फ्रीज करना है किसी भी सेल के ऊपर, यहाँ पे क्लिक करेंगे, इसके बाद फ्रीज पैन पे जाएंगे, इसके बाद फ्रीज फर्स्ट कॉलम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये देखो फर्स्ट कॉलम यहाँ पे फ्रीज हो चुका है। तो ये देखो आगे डेटा को स्क्रॉल करते हैं, ये देखो स्क्रॉल किया, ये यहाँ पे फ्रीज हो चुका है फर्स्ट कॉलम। इसके बाद ये पीछे किया, ये देखो पीछे आ रहा है। इसके बाद इसको अनफ्रीज करना है तो फिर हम यहाँ पे जाएंगे फ्रीज पैन पे, अनफ्रीज पैन, ये देखो यहाँ पे ये अनफ्रीज हो चुका है। इसके बाद tips and tricks number eight को करेंगे। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि यहाँ पे हम जल्दी से कमेंट लगाएं, ये नाइन हंड्रेड है, यहाँ पे कमेंट हम यहाँ पे लगाएं, तो इसको लगाने के लिए हम कीबोर्ड से शिफ्ट और इसके बाद फंक्शन की एफ टू प्रेस करेंगे। ये देखो फंक्शन की एफ टू साथ में प्रेस की तो ये यहाँ पे कमेंट लिखने के लिए आ जाएगा। जैसे हम कुछ भी यहाँ पे कमेंट लिखेंगे, पेन ड्राइव लिखेंगे यहाँ पे, ये पेन ड्राइव हमने यहाँ पे कमेंट लगा दिया है। अगर इस कमेंट को हम डिलीट करना चाहते हैं तो इसी के ऊपर राइट क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिलीट कमेंट, यहाँ पे ये देखो डिलीट कमेंट पे क्लिक किया, ये कमेंट यहाँ से चला जाएगा। इसके बाद आगे tips and tricks number nine को करेंगे। तो इसको करने के लिए सपोज करो ये हमारे पास डेटा है, अगर हम इस डेटा में जल्दी से फिल्टर यूज़ करना चाहते हैं तो हम कीबोर्ड से control shift plus L press करेंगे। ये देखो ये प्रेस किया, प्रेस करने पे ये फिल्टर यहाँ पे लग के आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे फिल्टर लगा हुआ है, ये यहाँ पे फिल्टर लगा हुआ है, ये अमाउंट यहाँ पे फिल्टर लगा हुआ है। तो इस तरह से हम यहाँ पे फिल्टर लगा सकते हैं और इसका हम यूज़ कर सकते हैं। ये देखो यहाँ पे फिल्टर पे क्लिक किया, फिल्टर पे क्लिक करने के बाद ये देखो हमें सपोज करो यहाँ पे माउस यही चाहिए, बाकी कुछ भी नहीं, तो हम इसको अनटिक करेंगे। ये देखो अनटिक किया, तो यहाँ पे माउस को टिक किया, टिक करने के बाद ओके पे क्लिक किया। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये माउस यहाँ पे यही रिकॉर्ड रह गया है, बाकी यहाँ से हाइड हो गया है। इसके बाद अगर हमें ये नहीं चाहिए तो फिर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये माउस को यहाँ से हटाएंगे। हमें केवल यहाँ पे OTG पेन ड्राइव ये चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया और ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो OTG पेन ड्राइव यही यहाँ पे आएगा, बाकी यहाँ से चला गया। इसके बाद अगर सारा चाहिए तो हम यहाँ पे फिर क्लिक करेंगे, सेलेक्ट ऑल, यहाँ पे इसको चेक करेंगे। चेक करने के बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक किया तो ये देखो यहाँ पे ये सारा आ जाएगा। अगर ये फिल्टर हमें हटाना है तो फिर हम कंट्रोल शिफ्ट और एल प्रेस करेंगे। ये देखो ये प्रेस किया, प्रेस करने पे ही यहाँ से फिल्टर हट गया। इसके बाद tips and tricks number ten को करेंगे। सपोज करो हमें यहाँ पे ये जो डेटा है हमें माउस के ज़रिए ये डिलीट करना है, हमने इसका कीबोर्ड का यूज़ नहीं करना है। तो डिलीट करने के लिए हम क्या करेंगे, इस डेटा को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ये ऊपर ले जाएंगे। ये देखो ये ऊपर ले गए, यहाँ तक हमें ये डिलीट करना है। तो ये देखो ये छोड़ा, यहाँ से ये डेटा डिलीट हो गया। और ऊपर तक डिलीट करना है तो फिर हम इसको ऊपर ले जाएंगे। ये देखो ऊपर तक, यहाँ तक डिलीट करना है तो ये डिलीट हो जाएगा। तो इस तरह से हम माउस के जरिए भी डेटा को डिलीट कर सकते हैं। इसके बाद इसको अंडू करते हैं। ये देखो अंडू किया, अंडू करने पे ये सारा डेटा यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आगे tips and tricks number 11 को करेंगे। तो इसमें क्या होता है, इसमें हम कुछ भी डेटा को सिलेक्ट करते हैं तो वो माउस के जरिए करते हैं। तो माउस के ज़रिए हमसे गलती भी हो सकती है। तो हम यहाँ पे रेंज को सिलेक्ट करेंगे, रेफरेंस में रेंज को सिलेक्ट करेंगे। जितनी रेंज हमने सेलेक्ट की उतनी रेंज तक ये सिलेक्ट होके आ जाएगा। तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे फंक्शन की F5 प्रेस करेंगे। F5 फंक्शन की प्रेस करने के बाद ये गो टू डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे ये दिया गया है रेफरेंस, तो यहाँ पे हम रेंज भरेंगे। तो इसको यहाँ पे मिटाया। इसके बाद सी, सी कॉलम जो है हमें कहाँ तक चाहिए, 100 तक। ये यहाँ पे 100 हमने यहाँ पे भरा। इसके बाद कीबोर्ड से शिफ्ट की प्रेस करनी है और इसके बाद ओके पे क्लिक करना है। तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो तो ये 100 तक यहाँ पे सेलेक्ट होके आ गया है, ये 100 तक ये सेलेक्ट होके आ गया है। तो इस तरह से हम रेफरेंस में रेंज को भर के ये कॉलम सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर सपोज करो ये सारा, ये देखो serial number, device name, amount, ये सारी रेंज जो है हमें 25 तक सेलेक्ट करनी है। तो हम क्या करेंगे, ये रेंज हमने ये सेलेक्ट की। सेलेक्ट करने के बाद फिर हम फंक्शन की F5 प्रेस करेंगे। F5 फंक्शन की प्रेस करने के बाद ये डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे हम रेंज भरेंगे। जैसे इसको मिटाया रेफरेंस पे, ये C2 इसको मिटाया, यहाँ पे लिखा C25, ये C25 हमने लिखा।
कि रेंज जो है सी तक जानी चाहिए, लेकिन वो रो कितनी आनी चाहिए सेलेक्ट होके 25। इसके बाद शिफ्ट की प्रेस करेंगे, ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये 25 यहाँ पे ये टेबल यहाँ पे सेलेक्ट होके आ गया है। ये देखो ये सारा यहाँ पे सेलेक्ट होके आ गया। इसके बाद यहाँ पे tips and tricks number 12 इसको करेंगे। तो इसके लिए हम यहाँ पे रेंज सेलेक्ट करेंगे। ये रेंज सेलेक्ट की, रेंज सेलेक्ट करने के बाद अब हम ये चाहते हैं कि जो भी हम ये इस सेल में लिखे, ए वन सेल पे लिखे, तो वही सभी सेल में लिखा हुआ आ जाए। तो यहाँ पे करके देखते हैं, यहाँ पे लिखते हैं 45, ये 45 लिखा। लिखने के बाद कंट्रोल की प्रेस करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। ये एंटर प्रेस किया तो ये देखो यहाँ पे ये सभी सेल में लिखा हुआ आ जाएगा। इससे हमारा बहुत सा टाइम बच गया। इसके बाद सपोज करो बहुत सी रेंज सेलेक्ट की हुई है, जैसे ये सेलेक्ट किया हुआ है, ये सेलेक्ट किया हुआ है, ये किया हुआ है, ये किया हुआ है। तो अब हम ये चाहते हैं कि जो भी हम यहाँ पे लिखें, जैसे यहाँ पे लिखें वो सभी में लिखा हुआ जाए। तो यहाँ पे सपोज करो हम यहाँ पे हंड्रेड लिखते हैं, ये हंड्रेड लिखा। हंड्रेड लिखने के बाद कंट्रोल की प्रेस करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो जितने सेल हमने सेलेक्ट किए थे उन सभी में ये हंड्रेड लिखा हुआ आ गया है। तो इस तरह से इसको यूज़ करने पर हमारा बहुत सा टाइम यहाँ पे बच जाता है। इसके बाद फिर हम यहाँ पे शीट नंबर वन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे tips and tricks number thirteen को करेंगे। सपोज करो यहाँ पे ये नाइन हंड्रेड लिखा हुआ है, तो ये तीन बार लिखा हुआ है, हम इसको यहाँ पे कॉपी करना चाहते हैं। तो कॉपी करने के लिए पहले हमें यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा, उसके बाद कॉपी करना पड़ेगा, उसके बाद सेल को सिलेक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद उसको पेस्ट करना पड़ेगा। तो ये काम हम यहाँ पे नहीं करेंगे, हम केवल इसको सिलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे इसको कॉपी करेंगे। ये कॉपी किया, कॉपी करने के बाद हम इसको पेस्ट नहीं करेंगे। कहाँ पे पेस्ट करना है वहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया। अब हम यहाँ पे पेस्ट नहीं करेंगे, यहाँ पे हम सिंपल एंटर प्रेस करेंगे। ये देखो एंटर प्रेस किया तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो सारा यहाँ पे पेस्ट होके आ जाएगा। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जैसे 700 है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये कॉपी यहाँ पे करना है, तो इसको यहाँ पे कॉपी करेंगे। ये कॉपी किया, कॉपी करने के बाद यहाँ पे पेस्ट करना है, तो यहाँ पे हम पेस्ट नहीं करेंगे, तो यहाँ पे हम सिंपल एंटर प्रेस करेंगे। ये देखो एंटर प्रेस किया, तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे ये कॉपी होके आ जाएगा। तो इस तरह से हम यहाँ पे एंटर प्रेस करके इसको कॉपी कर सकते हैं। इसके बाद tips and tricks number 14 को करेंगे। सपोज करो ये हमारे पास डेटा है और इसका हम प्रिंट प्रीव्यू देखना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें फाइल टैब पे जाना पड़ेगा, उसके बाद प्रिंट पे जाना पड़ेगा, इसके बाद प्रिंट प्रीव्यू यहाँ पे शो करेगा। लेकिन हम ऐसा नहीं करना चाहते हैं, इसका प्रिंट प्रीव्यू देखने के लिए कीबोर्ड से कंट्रोल और उसके बाद फंक्शन की F2 ये प्रेस करेंगे। तो प्रेस करने के बाद ये देखो इसका प्रिंट प्रीव्यू यहाँ पे हमें शो कर रहा है कि जब हम इसका प्रिंट लेंगे तो ये हमें ऐसा दिखाई देगा। तो जैसा हमें यहाँ पे दिखाई देता है वैसा ही यहाँ पे प्रिंट निकल के आता है। इसके बाद इसको बैक किया। तो ये excel के tips and tricks थे जिसके ज़रिए आप excel के काम को बहुत ही जल्दी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने excel के tips and tricks के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।